Hello everyone and welcome to the online learning platform of BHU Pathshala. इस वीडियो में हम बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी द्वारा संचालित सेंट्रल हिंदू स्कूल के क्लास सिक्स के एंट्रेंस एग्जाम के जितने भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं सभी को कवर करेंगे। जो एंट्रेंस एग्जाम 2021 में होने वाला है, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं सभी कवर करे जाएंगे। आपके एप्लीकेशन फॉर्म्स कब आएंगे या एप्लीकेशन फॉर्म कब भरे जा रहे हैं, उसके बाद आपका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, एग्जाम सिलेबस क्या होगा, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं, कब आपके एडमिट कार्ड आएंगे, कब आपकी एग्जाम होगी, कब आपका रिजल्ट आएगा, कब आपकी काउंसलिंग होगी, ये सारे डिटेल्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे। So without wasting any time let's start. देखिए, पहली स्लाइड में आपको इंपॉर्टेंट डेट्स दिख रहे होंगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं कि आखिर इसमें क्या है। देखिए, सबसे पहले आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना होगा, जो कि अभी फिलअप किया जा रहा है। किस पोर्टल पर फिलअप किया जा रहा है, तो bhuonline.in portal पर ये फिलअप किया जा रहा है। इसी के साथ साथ फॉर्म फिलअप करने की डेट क्या है, तो ये फर्स्ट ऑफ मार्च 2021 से फॉर्म फिलअप किया जा रहा है और ये इकतीस मार्च यानी कि thirty first of March 2021 तक ये फॉर्म फिलअप किया जाएगा। अगर कोई करेक्शन होता है, it means कि अगर कोई करेक्शन की ज़रूरत पड़ती है आपके एप्लीकेशन फॉर्म में, तो वो 3 अप्रैल से लेकर के 7 अप्रैल 2021 तक किया जा सकता है। उसी पोर्टल पे bhuonline.in पे आप ये करेक्शन भी कर पाएंगे। साथ ही साथ आपके एडमिट कार्ड कब इशू किए जाएंगे, तो ये 5 मई 2021 को आपके एडमिट कार्ड भी इशू कर दिए जाएंगे। It means कि फिफ्थ ऑफ मई 2021 से आपके एडमिट कार्ड आने लगेंगे। आप पोर्टल से डाउनलोड करके उसके बाद उसे प्रिंट करा करके आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे। अब देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि एग्ज़ाम कब होगा। तो क्लास सिक्स का जो एग्ज़ाम है ये फोर्टीन्थ ऑफ जून को होगा। दिन सोमवार रहेगा उस दिन और सुबह 8 बजे से 10 बजे तक आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है। सो अगली स्लाइड पे चलते हैं, इंपॉर्टेंट और क्या डिटेल्स है हमारे साथ। देखिए, अब ये आता है कि फाइनल आंसर की कब आएगी। जो एग्ज़ाम आपका होगा उसका आंसर की जो है वो 30 जून 2021 को आएगी। ये फाइनल आंसर की होगी। और जो रिज़ल्ट होगा, यानी जिसका आप सबको बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार होता है, वो डेट क्या है, तो वो है 10 जुलाई 2021 को आपको इस परीक्षा का, इस प्रवेश परीक्षा का परिणाम आएगा। इसके साथ आगे चलते हैं, डेट्स ऑफ काउंसलिंग क्या है या फिर एडमिशन का डेट क्या होगा, यानी कि ये बहुत बाद की प्रक्रिया है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कि ये कब होगी। तो ये काउंसलिंग जो है ये आपको 22 जुलाई को होगी, उस दिन दिन ये है थर्सडे, ठीक है। और टाइमिंग क्या है आपका, eight A M to twelve noon, यानी कि सुबह 8 बजे से दोपहर 12 बजे तक आपकी काउंसलिंग होगी, एडमिशन होगा। अब देखिए आगे चलते हैं अगली स्लाइड पे। देखिए यहाँ पे डिटेल्स आपको दिख रहा होगा, इसमें डिटेल सिंपल सा एक ही डिटेल है कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या है। तो देखिए जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो सिंपल सा है कि जो S C S T candidates हैं उनके लिए 300 रुपीज़ है और जो O B C and general candidate हैं उनके लिए कितनी है, 600 रुपीज़ है, ठीक है। ये भी आपको क्लियर हो गया होगा I hope. उसके आगे हम चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे बात आती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की।
कि आपको जो अगर क्लास सिक्स में कोई बच्चा फॉर्म फिलअप करना चाहता है तो उसकी मिनिमम जो है कौन से रिक्वायरमेंट्स उसको फुलफ़िल करने होंगे। तो देखिए, सबसे पहला ये है कि आपको जो एज है वो 10 से 12 वर्ष के बीच होनी चाहिए। किस डेट को ये 10 से 12 वर्ष के बीच होनी चाहिए? तो यह सितंबर थर्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, यानी 30 सितंबर दो हज़ार एक, दो हज़ार इक्कीस में जो आपका उम्र होगी, एज होगी, वो 10 वर्ष से लेकर के 12 वर्ष तक होना चाहिए। अब देखिए, सबसे सिंपल सी बात है कि जब इसके अकॉर्डिंग देखेंगे तो डेट ऑफ बर्थ किस डेट से किस डेट के बीच क्यों होनी चाहिए, तो वो होना चाहिए तीस नौ दो हज़ार नौ, यानी कि 30 सितंबर 2009 और 30 सितंबर 2011 के बीच होना चाहिए। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। और सिंपल सी एक और रिक्वायरमेंट होती है, एक और क्राइटेरिया है कि जो बच्चा है, जो एस्पिरेंट है, वो क्लास फिफ्थ जो है वो पास्ड आउट होना चाहिए। यानी किसी भी विद्यालय से, किसी भी स्कूल से वह बच्चा जो है या बच्ची जो है वो क्लास फिफ्थ के एग्जामिनेशन को पास करे हुए होनी चाहिए। ठीक है, अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट डिटेल देख लेते हैं। देखिए, अब बात आती है सीट्स की कि स्कूल्स में जो है वो सीट कितनी है। यहाँ पे दो स्कूल हैं, एक सेंट्रल हिंदू बॉयज़ स्कूल है सी एच बी एस जिसको मैंने काउंट किया है यहाँ पे, और एक है सी एच जी एस यानी कि सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल। तो अब दोनों में सीट्स देख लेते हैं। यहाँ पे सेंट्रल हिंदू बॉयज़ स्कूल में 90 सीट्स हैं और उसी के साथ साथ जो सी एच जी एस है यानी सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल है वहाँ पे कितनी सीटें हैं क्लास सिक्स के लिए, तो वहाँ पे 50 सीट्स हैं। अब देखिए, मेरा ऐसा पर्सनल एक्सपीरियंस है और ये पैटर्न चला आ रहा है कि जो एडमिशन होता है वो इनसे अधिक सीटों पर होता है, यानी कि यहाँ पे भी 90 प्लस सीट्स पे एडमिशन होता है और यहाँ पे 50 प्लस सीट्स पे एडमिशन होगा। मेरे कहने का मतलब ये है कि ये मिनिमम सीट्स दी हुई हैं कि इतनी सीटें उपलब्ध हैं, मिनिमम जो ये सीट्स अवेलेबल होती हैं वही जो है नोटिफिकेशन में दी जाती हैं, लेकिन नॉर्मली जो एडमिशन होता है इससे अधिक सीटों पर होता है। आइए अगले स्लाइड की ओर चलते हैं। देखिए यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट डिटेल है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, सिलेबस क्या होगा एग्ज़ाम के लिए। तो एग्ज़ाम जो होगा उसमें हंड्रेड एम सी क्यूज़ रहेंगे, वो क्लास फिफ्थ स्टैंडर्ड के होंगे, क्लास फिफ्थ स्टैंडर्ड के होंगे और उसी के अकॉर्डिंग आपको अपनी तैयारी भी करनी होगी। अब देखिए कौन से सब्जेक्ट्स आपसे पूछे जाएंगे, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वो सब्जेक्ट्स हैं इंग्लिश है, हिंदी है, मैथमेटिक्स है, सोशल साइंस है एंड जनरल साइंस है, यानी कि अंग्रेजी, हिंदी, गणित, सामाजिक विज्ञान और जो आपसे सामान्य विज्ञान भी पूछा जाएगा। अब देखिए ये जितने भी पांचों सेक्शंस हैं इनसे ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे एग्जाम में, यानी कि जो प्रवेश परीक्षा होगी उसमें पांचों सेक्शंस से कितने प्रश्न होंगे, बीस बीस प्रश्न करके कुल मिलाकर के सौ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। ये प्रश्न कैसे होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि आपको क्वेश्चन बुकलेट अलग से मिलेगी और एक O M R answer sheet मिलेगी। अब देखिए O M R answer sheet में क्या होता है कि वहाँ पे चार ऑप्शंस दिए रहेंगे, four options will be given to you, और उसमें क्या करना होगा आपको कि आपको ऐसे करके चार ऑप्शंस दिए रहेंगे। सपोज़ आपका ये फर्स्ट वाला जो है वो करेक्ट है, तो आपको इस ऐसे इसको पूरा जो है वो फिलअप करना होता है, ठीक है। जैसे इसको अच्छे से आप बिल्कुल कलर करेंगे तो ये होती है O M R sheet. I hope आप सब जानते होंगे, और अगर नहीं भी जानते हैं तो आप किसी भी बुक स्टॉल पे जाएंगे आपको ओ एम आर सीट आपको मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद हम अगली स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट डिटेल क्या है हमारा उसको देखते हैं। सो देखिए यहाँ पे लास्ट का बात आ जाता है कि बिल्कुल लास्ट में जो आपकी काउंसलिंग होगी एडमिशन के टाइम, ये तो आपके अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं, अगर आपका जो प्रिपरेशन है वो सॉलिड होगा और आप एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करते हैं तो ये लास्ट में आपको काउंसलिंग की बात आएगी। अब वहाँ पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। ओरिजिनल मार्कशीट जो कि क्लास फिफ्थ की आपको होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए, उसी के साथ साथ जो प्रीवियस स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है, यानी जिस विद्यालय से आप पास करके कक्षा पाँचवीं आए हुए हैं उसका जो है वो टीसी जिसे हम कहते हैं वो होनी चाहिए आपके पास, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट और लिविंग सर्टिफिकेट भी उसे ही कहते हैं। कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आप ओबीसी हैं या फिर एससी हैं फिर एसटी हैं, इस तरीके के जो भी अगर कैटेगरी आप क्लेम करते हैं तो उसके लिए आपको जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, जिसे हम कैटेगरी सर्टिफिकेट भी कहते हैं। उसी के साथ साथ along with the SET admit card, SET आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, सेट का मतलब है यहाँ पे स्कूल एंट्रेंस टेस्ट, यानी कि जो आपने प्रवेश परीक्षा दी है उसका आपके पास प्रवेश पत्र जो हो वो होना चाहिए। प्रवेश पत्र कौन सा, जो आप, अ, इंटरनेट से निकलवा करके और उसको प्रिंट करा करके जो आप एग्जामिनेशन हॉल में ले गए हैं, जिस पे आपका जो परीक्षक होता है, जिसे हम, अ, इन्विजिलेटर कहते हैं, कक्ष निरीक्षक ने जिस पे साइन किया होगा, उसको आप बिल्कुल संभाल कर रखेंगे और वही यहाँ पर एडमिशन के टाइम पर लगता है। तो I hope आपको पूरी जानकारी समझ में आई होगी और, अ, मुझे उम्मीद है कि आप सब अपनी तैयारी जो है बिल्कुल बेहतर तरीके से कर रहे होंगे। इसी के साथ साथ मैं लास्ट में बस यही कहूँगा कि be energise and be positive. आप बिल्कुल एनर्जाइज रहिए और पॉजिटिव रहिए, जो भी होगा आपके साथ अच्छा होगा। इसी के साथ साथ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपको डिटेल समझ में आई हो, तो आप दूसरों तक भी शेयर करिए, जिससे दूसरों को भी ये डिटेल्स अच्छे तरीके से समझ में आए और उनको भी कोई डाउट ना रहे। तो इसी के साथ साथ at the last thank you and all the best for your examinations.